सिद्धार्थ सर्किट हाउस से हडबढाते हुए बहार आया और गौरी को पुगारने लगा। सिद्धार्थ यहाँ वहाँ पर गौरी को खोजने लगा। उसके पीछे बुड़े बाबा और मिस्टर बजाज भागते हुए आया। सबकी चेहरे पर चिंता साफ दिखाई दे रही थी। सिद्धार्थ सर्किट हाउस के में गिट से बाहर जानी ही वाला था की बुड़े बाबा ने उसे बाहर जाने से रोक दिया। उन्होंने सिधार्त को समझाने की कोशिश की कि इतनी रात को बिना हथियार बाहर जाना सुरक्षित नहीं है। सिद्धार्थ घुस्से से अंदर गया और अपनी कुलाडी लेके बाहर आया और घुस्से से उस कुलाडी से वहां रखेवे मिट्टी के घड़ों पर वार करके उन्हें तोड़ने लगा बुड़े बाबा और मिस्टर बजाज ने उसे रोकने की बहुत कोशिश की लेकिन सिद्धार्थ का घुस्सा साथवे आस्मान पर था सिद्धार्थ किसी के रोकने से नहीं रुकने वाला था सिद्धार्थ घुस्से में रोसोई घर में गया और मिट्टी का तेल उठा कर लेकर आए और दारते हुए बोला आज, आज मैं उस हवेली को जला दूँगा ना रहेगा सांप, ना रहेगा उसका जहर ये कहते ही सिद्धार्थ में अपने पैरों से में गेट को लात मार कर खुला और एक हाथ में कुलाडी और दूसरे में मिट्टी का तेल लेकर हवेली की और टीजी से चलने लगा बुड़े बाबा भाग कर उसके पीछे गए और उसे समझानी की कोशिश करने लगे लेकिन सिद्धार्थ नहीं रुका सिद्धार्थ ने घुसे में कहा कि जब सारी फसाद की जड़को ही खत्म कर देंगे तो सब ठीक हो जाएगा तब बुड़े बाबा उसे समझाते हुए कहते है हवेली चला देने से अगर सब ठीक हो जाता तो तुमारी जरूरत ही क्या थी सिद्धार्थ ये काम तो गाँ वाले कपके कर चुके हो थे और हवेली चलाने से शैतान तो मरे न मरे तुमारी मा और गारी दोनों जरूर मर जाएगी ये सुनते ही सिद्धार्थ रुग गया उसके हाथ से मिट्टी का तेल का डबा जमीन पर गिर गया सच्चाई का सामना होते ही उसका हुस्सा शांत हुआ उसे होश आया सिद्धार्थ वही जमीन पर गुटनों के बल बैठ गया बोड़े बाबा उससे जोश और होश दोनों कभी न खोनी की बात समझा कर उससे सरकिट हाउस के अंदर वापस लेकर गए बोड़े बाबा और सिद्धार्थ दोनों ने ना चाहते हुए भी खाना खाया और सोचने लगें कि गौरी गई कहा होगी तब ही अचानक सिद्धार्थ की आँखे चमकी और उसने बोड़े बाबा को वो वाक्या याद दिलाया जब ये दोनों हवेली में कुलहरी लेने सिड़ी चड़ रहे थे और उन्हें किसे इनसान के खद्मों की आहाट हुई थी और दबी दबी आवाज आ रही थी बोड़े बाबा ने हामी भरी और सिद्धार्थ ने कहा कि वो गौरी ही होगी क्योंकि उससे तभी भी ऐसा लग रहा था कि कोई मदद मांग रहा था सिद्धार तुरंट वहां से उठकर हवेली जाने की तैयारी करने लगा तब रसोई बनाने वाले काका दयाल ने उससे कहा कि उसकी पत्नी भी एक दिन ऐसे ही गायब हुई थी और वो भी सब्तमी की शाम थी तब से लेकर अब तक गाउं की कई सारी औरते गायब हुई थी और सारी औरते सब्तमी की शाम को ही गायब हुई थी और उनमें से कोई कभी लाट कर नहीं आई तब बुड़े बाबा को ये समझते देर नहीं लगी की गौरी के गायब होने और उस दर्वाजे के खुलने में कोई नाता नहीं था और ये दोनों गटनाएं अलग अलग थी उन्होंने सिद्धार्थ को और बजाज को ये बात समझाए और सिद्धार्थ को याद दिलाया कि उसके पास अब सिर्फ बारा घंटे बचे थे भेडिये को मारने के लिए वे उससे तयारी करने के लिए कहते हैं सिद्धार्थ, बुढ़े बाबा गाहों के सरपंच और मिस्टर बजाज चारो रात भर बैठ कर उस भेडिये को फसाने का प्लैन मनाते हैं जिसके मताबिक दूसरे दिन सिद्धार्थ सरपंच के बेटे मोहन के साथ जंगल जाकर लकड़ी जमा करेगा सरपंच और मिस्टर बजाज तै जगा पर एक बड़ा लकड़ियों का बड़ा सब पिंजरा जैसा बनाएंगे और फिर वहां गड़ा खो देंगे जिसमें लकड़ियों के भाले घुसा के उस कड़े के उपर से डाक देंगे और उस भेड़िये को आकरशित करने सिद्धार्थ को वहां एक खूटे से बान देंगे और सिद्धार्थ को मारने जैसी भेड़िया वहां आएगा बुड़े बाबा इशारा करेंगे और सर्पंच और मिस्टर बजाज रसी खीचेंगे जिससे सिधार्थ उपर खीचा चला जाएगा और भेडिया उस कड़े के नुकीले भालों में गिर कर मर जाएगा जैसा तैह हुआ था उसी तरह सिधार्थ और मोहन दूसरे दिन सुबह जंगल के और जाने लगे सर्किट हाउस के पीछे वाली चोटी सी पगडंडी से होते हुए वे लोग निकले ये बहुत जरूरी था कि कोई नर्भक्षी उन्हें जंगल की तरफ जाते हुए न देखे नहीं तो वे नर्भक्षी लोग उनका पीछा करते हुए जंगल तक पहुँच जाएंगे और फिर प्लैन कामियाब न हो पाएगा सरपंच ने सरकिट हाउस के बगल वाले बाग में पावडा लेकर गड़ा खुदना शुरू किया और मिस्टर बजाज ने सरकिट हाउस के स्टोरूम में रस्सी, पुली वगेरे ढूंगना शुरू किया बुड़े बाबा चुपके से एक पेड़ पे चड़ते हैं और स्पीकर में जोरो से कहते हैं कि विरान गड़ के गाउवालो ध्यान से मेरी बात सुनो इन नर्वक्षियों के साथ विशाल काया भेडिया भी गाउं में खुसाया है इसलिए कोई घर से बाहर न निकले और भूल से भी कोई खिड़ की दर्वाजा खुला न रखे सिधार्थ और मोहन गाउवालों की नजरों से बचते हुए जंगल पहाँचके तब सिधार्थ ने मोहन से हर पल साथधान रहने को कहा कि कहीं कोई नर्भक्षी या वो भेड़िया आ जाए और उनका ध्यान इन पर आकरशित न हो इसलिए वे जंगल से सिर्फ सुखी नीचे गिरे हुए लकड़े उठाएंगे और बहुत जरूरत होने पर ही कुछ पीड़ काटेंगे मोहन समझ गया और वे दोनों लकड़े ढूनने लगे और ज्यादा आवाज ना करते हुए लकड़ी उठाने लगे तब अच्छानक कहीं से गौरी की आवाज आए सिद्धार्थ, सिद्धार्थ, सिद्धार्थ सतर्क हो गया और वा आजू बाजू देखने लगा कि कहीं गौरी वहीं आसपास तो नहीं है उसने देखा वहाँ पर कोई नहीं है तो उसने सोचा कि ये उसका ब्रह्म होगा थोड़ी देर में फिर से गौरी की आवाज आई सिद्धार्थ, सिद्धार्थ मुझे बचाओ अब सिद्धार्थ को लगा कि कहीं सच में गौरी उससे पुकार तो नहीं रही थी उसने मोहन से पूछा कि उसने कोई आवाज सुनी तो मोहन ने मना किया सिद्धार्थ ने फिर एक पार उसे ब्रह्म मान कर अपना कामजारी रखा थोड़ी देर हुई थी कि फिर से गौरी के आवाज सिद्धार्थ को सुनाई दी सिद्धार्थ, प्लीज मुझे यहां से बचाओ अब सिद्धार्थ से रहाने गया, उसे गौरी को किसी भी हाल में बचाना था सिद्धार्थ ने आओ देखानताओ अपनी कुलहाड़ी निकाली और आवास के दिशा में आगे बढ़ा और जोरो से चिलाया गौरी गौरी कहा हो तुम मैं आ रहा हूँ मैं आ रहा हूँ तुम्हें बचाने मोहन घबरा गया और उसने सिद्धार्थ को रोकने की कोशिश की लेकिन सिद्धार्थ मानने वाला नहीं था मोहन ने उसे समझानी की कोशिश की की उनकी आवास सुनकर नरबक्षी और भेड़िये वहाँ आ सकते हैं तो सिध्धार्थ ने उससे कहा कि गौरी किसी मुसीबत में है मोहन तुम लकणिया इखटा करो और जाओ यहां से मैं गौरी को बचाए बिना गाओ नहीं जा सकता सिध्धार्थ गौरी को ढूड़ने के लिए आगे बढ़ा और उसे फिर से कहीं से गौरी की आवाज आई सिध्धार्थ किसी ब्रहम का शिकार हो रहा था और यह उसके लिए खत्रे से कम नहीं था मोहन अपने पिता बजा जंकल और बुड़े बाबा को मदद के लिए बुलाने के लिए वहां से भागा सिध्धार्थ गौरी के आवाज का पीछा करते हुए जंगल की गहराईयों में चला जा रहा था जंगल का वो हिस्सा जहां पेड इतने घने थे कि दिन के उजाले में भी वहां अंदे रहा था जा इंसान तो दूर जानवर भी जाने से कत्राय ऐसी जगह पर सिध्धार्थ पहुच गया था वहां उससे एक पीड के तनी के पास एक औरत बैठी वी दिखी उसे देखकर सिध्धार्थ बूल पढ़ा गौरी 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 ने अपना सर उठाया और सिध्धार्थ को देखकर रोते हुए दोड़कर आई और सिध्धार्थ की गले लग गई गौरी रोते हुए कहती है मुझे यकीन था कि और कोई आए ना आए तुम जरूर आओगे मुझे बचाने सिधार्थ ने उससे जोरों से गले लगा लिया और भावोग हो गया कैसे ना आता गौरी लेकिन तुम यहाँ पहुची कैसे कौन तुम्हें हाले करा है कौन है वो गौरी ने सिधार्थ के मूँ पर अपनी उंगली रखी और उसे चुप करवा गौरी ने फिर धीमे से सिधार्थ की गालों को चुम लिया सिधार्थ कुछ समझ पाए उससे पहले गौरी ने सिधार्थ के होटों को अपने होटों से दबा दिया सिधार्थ आखें मूंत कर उस पल को महसूस करने लगा गौरी ने सिधार्थ को कसके पकड़ा और जोरों से उसे चुमने लगी गौरी ने धीरे धीरे सिधार्थ के शर्ट के बटन कुलने शुरू किये सिधार्थ ने गौरी से कहा गौरी हमें वापस जाना चाहिए ये जबे ठीक नहीं है गौरी ने कहा वहाँ जाकर हम ये नहीं कर पाएंगे इस पल को बर्बाद मत करो सिधार्थ ऐसा कहते ही गौरी ने सिधार्थ के होटों को चूम लिया सिधार्थ ने गौरी को अपनी बाहों में कस लिया और उसकी गर्दन को चूमने लगा धेरे धेरे सिधार्थ गौरी के गर्धन से गौरी की छाती और छाती से उसके पीट को चुमते हुए नीचे चुका गौरी ने सिधार्थ को उठाया और उसकी शर्ट निकाली और उसके चौड़े सीने को चुमने लगी वहां मुवन भागते हुए सरकिट हाउस पहुचा और अपने पिता को सब कुछ बताया लैन चापट होते देख सरपंच ने मिस्टर बजाज को बुलाया और उन्हें भी सब कुछ बताया मिस्टर बजाज को सिधार्थ पर गर्व होता है कि उनकी बेटी को बचाने वो अपनी जान खत्रे में डाल रहा था सिधार्थ को बचाना जरूरी था इसलिए वे तीनों जो हत्यार मिले वो लेकर पीछे के रास्ते से जंगल की तरफ रवाना हुए जंगल पहुँचकर तीनों ने सिधार्थ को खोजना शुरू किया लेकिन सिधार्थ का भी कोई अता पता नहीं मिल रहा था बोन ने बताया कि सिधार्थ उस दिशा की ओर गया है तीनों उस दिशा में आगे बढ़ें जैसे ही वे लोग आगे बढ़ें जंगल में मौसम ने अपना रुख बदलना शुरू किया ठंड बढ़ने लगी गाना कोहरा चाने लगा जिसकी वज़ा से नजर दूर तक नहीं जा पा रही थी तब सिधार्थ को ढूनना और भी मुश्किल हो गया था और उनके लिए भी खत्रा बढ़ गया था उधर सिधार्थ और गौरी एक दूसरे के आगोश में मस्त थे सिधार्थ ने गौरी को अपनी गोद में उठा कर उसे चुमते हुए एक प्लेड के तनी के पास जाकर ख़डा हो गया गौरी ने सिद्धार्थ के कान और गर्दन को जोरो से चुमकर सिद्धार्थ का हाथ पकड़कर अपनी चाती पर रखा और उसकी चूली उतारने को इशारा किया सिद्धार्थ हिच किचाया और उसने अपना हाथ पीछे ले लिया गौरी ने फिर से ऐसा करने की कुशिश की और फिर से सिधार्थ ने अपना हाथ पीछे खीच लिया ऐसा तीसरी बार होने पर गौरी को गुच्साया और उसने सिधार्थ का जोर से गला पकड़ा और उससे जोर उसे दबाने लगी सिद्धार्थ ने तुरंट उस पील के तेने पर रखी अपनी कुलाड़ी उठाई और गौरी का गला उसके धड़ से हलक कर दिया गौरी की गले से फवारी की तरह उड़ रहा कून सिद्धार्थ के शरीर को लाल रंग रहा था गौरी का गर्दन उड़कर मिस्टर बजाज के पैरों के पास आकर गिर गया और उसका धड़क गिरते ही सिद्धार्थ को सरपंच, मोहन और मिस्टर बजाज दिखे जो उसे ढूंडते हुए वहां तक पहुँच गे थे गौरी का कटा हुआ सर देख मिस्टर बजाज जोरो से चिलाएं मेरी बच्ची क्यों माट डाला सिद्धार्थ ने गौरी को जिससे वो बें तहां प्यार करता था क्या होगा जब इनका प्लैन बरबाद हो जाएगा क्या विरान गड़ को इस मुसीवत से चुटकारा मिलेगा या आज की रात वो बेडिया अमर हो जाएगा जानने के लिए सुनते रहिए विरान गड़ उनली आन पॉकेट एफेम